नमस्कार दोस्तों वनिडिया में आपका स्वागत है भारत के प्रधान मंत्री नरीन हिर्मोदी ने सत्य सेतंबर को अपना सत्तर्वा जनम दिन मनाया प्रधान मंत्री को देश भर से शुब कामनाय मिली और उनके प्रशन्सकों ने सोशल मीडिया पर धूम धाम से जनम दिन का जशन मनाया कई भारती क्रिकेटरों ने भी सोशल मीडिया के जरी प्रधान मंत्री को जनम दिन की शुब कामनाय दी भारतिय कप्तान विराट कोहली ने बहतरीन अंदाज में पीम मोधी को जर्म दिन के बधाई दी जबकि महान बल्लेबासाचिंद अनुर्कर ने पीम के साथ फोटो शेर किया पीम नरेंद्र मोधी का खेलो के प्रती काफी रुझान है और जब वो गुजरात के मुख्य मंत्री थे तो कई क्रिकेट मैचो का स्टेडियम में बैट कर लुफ्त उठा चुके हैं मोधी ने ट्विटर पर लगबख सभी क्रिकेटरों के बधाई संदेश का जवाब दिया लेकिन भारती कप्तान विराट कोहली को उन्होंने जो जवाब दिया उसने सभी का ध्यान अपनी ओर खीचा है पीम नरेंद्र मोधी ने सबसे पहले विराट कोहली के बधे विश्का शुक्रिया अदा किया और भारती कप्तान के साथ उनकी पत्नी अनुष्का शर्मा को शुपकामनाई दी जो 2021 में अपने पहले बच्चे के स्वागत के लिए तयारी करने वाले हैं नरेंद्र मोधी ने जवाब दिया धन्यवाद विराट कोहली मैं आपको और अनुष्का शर्मा को भी शुपकामनाई देना चाहता हूँ मुझे भरोसा है कि आप लोग अच्छे पैरेंट्स बनेंगे बतादे विराट कोहली और अनुष्का सर्मा ने 2017 में इटली में शादी की थी और इसके बाद दिली में एक ग्रैंड रिशेप्सन रखा था जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने अपनी उपसिती दर्ज कराकर समारों की चमक बढ़ाई थी बतादे विराट कोहली इस समय आईपेल की तयारियों में जुटे हुए हैं जहां उनका लक्ष अपनी फ्रेंचाइजी रॉयल चलेंजर बैंगलॉर को पहली बार आईपेल चैंपियन बनाना है आईपेल ये बारा सीजन बीद गए हैं लेकिन कोहली की सेना खिताब जीतने में एक बार भी सफल नहीं हो पाई है इस बार कप्तान कोहली को भरोसा है कि UAE में उनकी टीम धमाल मचाएगी और खिताबी सूखा समाप्त करेगी आर सीबी अपने अभियान की शुरुआत 21 सितंबर को सनराइजर हैदराबाद के खिलाफ करेगी फिलाल के लिए खबरों में इतना ही तमाम अपडेट्स करें देखते रही है पन इंडिया